Good morning student, I am Kamal Preet, I teach you a maths. Okay, fifth grade, your first chapter is Numbers and Numeration. दिखिए, आपने Numbers and Numeration के बारे में, previous class में भी पढ़ा हुआ है, like fourth में आपने पढ़ा था, hundred, thousand, lakh के बारे में. लेकिन आप इस class में पढ़ोगे, hundred, thousand, lakh और करोड के बारे में. वैसे तो करोड के आगे भी होता है, दिखिए, इसको पढ़ने से पहले आपको दो चीज़ों के बारे में information होनी चाहिए, आपको पता. First कि एक Indian system होता है, और दूसरा international system होता है. जो Indian system होता है, वो सिर्फ हमारे इंडिया में यूज होता है. Like हमने अगर distance को मेर करना है, या फिर currency को count करना है, समझ नहीं पाएंगे, उसके लिए हमें उनकी currency भी आती होनी चाहिए, लैसे कि million, billion. हमने इन दोनों के बारे में पढ़ना है, लेकिन सबसे पहले हम start करेंगे अपना Indian value system, ओके, सो सबसे पहले start करने से पहले आपने date and day डालनी है, chapters का name लिखना है, जैसे की numbers and numeration है, और आज हम सबसे पहले बनाना सिखेंगे chart, कि हमने chart कैसे draw करना है, देखे, सबसे पहले हमने chart draw करना है, इस side को, क्योंकि कई बर हम जब ऐसे draw करते हैं, तो पूरा नहीं आता, तो हम side को draw करेंगे, सबी बच्चों ने neat and clean draw करना है, with the help of a pencil, सबी बच्चे scale के साथ draw करेंगे, कोई भी freehand draw नहीं करूँगे, ओके, this is an Indian place value chart, सबसे पहले आपने four boxes बनाने हैं, once, thousand, lakh, crore, अब आपने once में three boxes बनाने हैं, once, tens, hundred, thousand में two boxes को डिवाइड गरना है, thousand, ten thousand, lakh में भी, lakh, ten lakh, crores में, crore, ten crore, once को three में, thousand को two में, lakh को भी two में, और crore को भी two में, अब क्या हैं, अब आप पीछे से लिखना start कर दो, इधर के हैं, one, ten, hundred, thousand, ten thousand, lakh, ten lakh, crore, ten crore, हर बार, एक एक zero increase होते जाना है, जैसे यहाँ पर कोई नहीं था, one, two, three, four, five, six, seven, eight, अब आपको बता चल गए कि, ten crore में कितनी होते हैं, crore में, seven, lakh में, six, ten lakh में, six, lakh में, five, next four, three, two, one and, zero, अब अगर हम बात करें कौमाज की, तो इसके पीछे भी एक logic है, देखो, सबसे पहले, जैसे once में, three boxes में divide हुआ है, तो आपके, जब three, zero complete हो जाएंगे, तब कौमाज लगेगा, यहाँ पे तो नहीं complete थे, तो इधर complete होगे, तो हमने क्या लगा दिया, कौमा लगा दिया, अब क्या है, अब आपके पास two, क्योंकि thousand में भी two, boxes में divide हुआ है, lakh में भी two में divide हुआ है, और crore में भी two, जब जब two to next three के आगे, जब भी two to terms complete होती जाएगे, तो आपके क्या लगते जाएंगे,